प्रिय विद्यार्थियों, आज हम शुरू करने जा रहे हैं आपका पेपर थर्ड इलेक्ट्रॉनिक्स, जिसका पहला अध्याय है परिपथ विश्लेषण। परिपथ विश्लेषण से हमारा तात्पर्य है कि हम परिपथ के विभिन्न भागों में धारा और वोल्टता को अध्ययन करेंगे। जो बिंदु हमें दिए गए हैं उन सब बिंदुओं पर हम धारा और वोल्टता का मान ज्ञात करेंगे। अब इस परिपथ व जाल में हम देखते हैं तो हम क्या-क्या जोड़ते हैं। हम परिरोध जोड़ते हैं, संधारित्र जोड़ते हैं, बैटरी जोड़ते हैं, ट्रांजिस्टर जोड़ते हैं। अभी तक ये सारे अवयव आप जोड़ते आए हैं और ये सारे जो भी भाग हैं जो कि वोल्टता और धारा को प्रभावित कर सकते हैं, ये परिपथ अवयव कहलाते हैं। और परिपथ अवयव कितने प्रकार के हैं, इनका वर्गीकरण किया गया है। पहला है रैखिक और अरैखिक अवयव। रैखिक अवयव वे होते हैं जो कि जिनमें कि वोल्टता और धारा का संबंध रैखिक होता है। जैसे कि हम ओम के नियम में जानते हैं कि V is proportional to R, तो संबंध आप लिखते हो V is equal to I R। तो ये जो लीनियर संबंध को फॉलो करने वाले अवयव हैं ये कहलाते हैं रैखिक अवयव। इसका मतलब प्रतिरोध हम लेते हैं, संधारित्र लेते हैं, प्रेरकत्व लेते हैं, ये सब रैखिक अवयव हैं। अरैखिक अवयव वो अवयव होते हैं जो कि वोल्टता और धारा का संबंध जिसमें रैखिक नहीं होता है, V is proportional to I नहीं होता है। जैसे हम संधि डायोड के लिए बात करते हैं जब, तो हम लिखते हैं I is equal to I S exponential E V B upon K T, यानी यहाँ जो धारा है वो वोल्टता का चरघातांकी फलन है, तो धारा वोल्टता के समानुपाती नहीं है। ऐसे अवयव अरैखिक अवयव कहलाते हैं। जैसा कि स्पष्ट है कि डायोड और ट्रांजिस्टर में जब हम बात करेंगे तो ये दोनों ही कैसे अवयव हैं, अरैखिक अवयव हैं। लेकिन यहाँ बात हमें एक ध्यान रखनी है कि जब हम डायोड का अभिलाक्षणिक वक्र खींचते हैं तो फॉरवर्ड बायस में आप सबको ध्यान है कि हम अग्र प्रतिरोध भी निकालते हैं और उस प्रतिरोध का जब हम मान निकाला जाता है तो उसके कुछ भाग को हम, उस वक्र के कुछ भाग को, धारा और वोल्टता के मध्य जो हमने वक्र खींचा है उसके कुछ भाग को हम पीस वाइज लीनियर मान लेते हैं, यानी कुछ भाग को हम रैखिक मान लेते हैं। लेकिन डायोड एज इट इज़ रैखिक अवयव नहीं है, अरैखिक अवयव है। अब दूसरा अवयव हमारे पास आता है सक्रिय अथवा निष्क्रिय अवयव। सक्रिय अवयव वो हैं जिसमें कि वोल्टता और धारा की जो आपके पास स्रोत हैं वो उपस्थित होते हैं। जैसे कि हम कहें वोल्टता स्रोत है तो वो एक सक्रिय अवयव है, एक धारा स्रोत है वो एक सक्रिय अवयव है। बैटरी आप लगाते हो, प्राथमिक सेल, द्वितीयक सेल, ये सब सक्रिय अवयव हैं। जबकि निष्क्रिय अवयव जो कि धारा और वोल्टता के स्रोत नहीं हैं, जैसे कि प्रतिरोध, आप उसके अक्रॉस वोल्टता पतन निकालते हो लेकिन अपने आप में प्रतिरोध कोई धारा नहीं देता है, कोई वोल्टता नहीं देता है, जब तक कि बाहरी रूप से आप उसको किसी बैटरी से नहीं जुड़े हों, उसके अक्रॉस कोई विभव पतन नहीं होता है। तो प्रतिरोध, संधारित्र, डायोड, ये सब अपने आप में जब तक कि बाहरी स्रोत से ना जुड़े जाएं, ये अपने आप में एक निष्क्रिय अवयव है। अब तीसरा भाग हमारे पास आता है समूह एवं विभाजित अवयव। समूह अवयव वे हैं जो कि आपके पास आप समूह अवयव हम कहते हैं लम्प्ड अवयव हैं और ये वो अवयव हैं जो कि जैसा उनका प्रारूप है, वैसे की वैसे ही वो परिपथ में आपका बिहेवियर करते हैं, व्यवहार करते हैं। जैसे कि प्रतिरोध है, जैसा दिखता है वैसा ही व्यवहार होता है उसका। संधारित्र जैसा हम देखते हैं वैसा ही व्यवहार है, यानी कि परिपथ गणनाओं में भी हम उनको उसी रूप में प्रदर्शित करते हैं। जबकि विभाजित अवयव वो हैं जिनका प्राकृतिक स्वरूप, भौतिक स्वरूप अलग है, लेकिन हम उनको जब परिविश्लेषण करते हैं तो उनको हम किसी और रूप में विश्लेषित करते हैं। जैसे कि हम कहें ट्रांसमिशन लाइंस की हम बात करते हैं, संचरण लाइन की बात करते हैं, तो भौतिक रूप में वो हमें एक तारों के रूप में दिखती हैं, लेकिन जब उनका परिपथ विश्लेषण करने जाते हैं तो हम उनको प्रतिरोध, संधारित्र, प्रेरक के रूप में दर्शाते हैं। तो ऐसे अवयव कहलाते हैं विभाजित अवयव, यानी उनका विभाव व्यवहार जो है विभाजित रूप का है, उनका व्यवहार भौतिक रूप से अलग है और परिपथ विश्लेषण के रूप से अलग है। और चौथा भाग हमारा है एक पार्श्विक और द्विपार्श्विक अवयव। एक पार्श्विक अवयव वो हैं जिनमें धारा की दिशा अगर हम बदलते हैं तो उनका व्यवहार बदल जाता है। जैसे डायोड, डायोड ज़्यादा हमारा जब अग्र बायस में होता है तो उसका प्रतिरोध बहुत कम है, लेकिन जब उसको हम धारा की दिशा पलट के रिवर्स बायस में लगाते हैं तो उसमें से बहने वाली धारा का मान बहुत कम हो जाता है। तो एक तरह से जो हमारा डायोड है वो एक पार्श्विक अवयव है, यानी यूनिलैटरल डिवाइस है। जबकि द्विपार्श्विक अवयव वो होते हैं जिनमें धारा की दिशा बदलने पर उनमें प्रतिरोध में, उनके व्यवहार में कोई फ़र्क नहीं आता। जैसे प्रतिरोध को चाहे आप एक सिरे से जोड़ें चाहे धारा बदल के दूसरे सिरे से जोड़ें, उसका प्रतिरोध उतना ही रहता है, उस पर विभव पतन उतना ही रहता है। अब इन्हीं सब के आधार पर हम परिपथों का वर्गीकरण भी करते हैं कि जिसमें रैखिक और अरैखिक अवयव लगे हों उसी आधार पर वो जाल जो है रैखिक या अरैखिक कहलाएगा। सक्रिय अवयव लगे हैं तो जाल आपका सक्रिय सक्रिय कहलाएगा। केवल निष्क्रिय अवयव लगे हैं तो निष्क्रिय जाल कहलाएगा। समूह अवयव लगे हुए हैं तो समूह जाल कहलाएगा। विभाजित अवयव लगे हुए हैं विभाजित जाल कहलाएगा। यानी जैसा परिपथ अवयव लगा हुआ है उसी आधार पर हम परिपथ जालों का वर्गीकरण भी कर सकते हैं। एक बार में एक परिपथ जाल सक्रिय के साथ रैखिक भी हो सकता है, सक्रिय के साथ अरैखिक भी हो सकता है। अब एक और प्रकार का हम यहाँ पे विभाजन करते हैं, वो है दिष्ट धारा जाल और प्रत्यावर्ती धारा जाल। दिष्ट धारा जाल वो है जिसमें कि दिष्ट धारा बहती है, यानी वो धारा जो ना तो अपनी दिशा बदलती है ना ही मान बदलता है। आदर्श स्वरूप में ऐसी धारा दिष्ट धारा होती है। और ऐसे दिष्ट धारा स्रोत से बना हुआ जो परिपथ है वो, वो जाल जो है वो दिष्ट धारा जाल कहलाता है। और ऐसा परिपथ जालक जिसमें कि प्रत्यावर्ती धारा के स्रोत लगे हों वो प्रत्यावर्ती धारा का जालक कहलाता है। अब हमने जालकों का जो वर्गीकरण किया है वो उसमें परिपथ में लगे हुए अवयवों के आधार पर किया है। लेकिन अब हम देखते हैं कि जो जालकों का वर्गीकरण है उन पे लगे हुए चित्र किस प्रकार से उनके प्रतिरोधों को आपस में जोड़ा गया है, उनका चित्रण किस प्रकार से किया जा रहा है, उस आधार पर भी हम जालकों का वर्गीकरण कर सकते हैं। तो पहला कि जैसा कि आपको दिख रहा है टी जाल, इसकी प्रकृति आपको साफ दिख रही है, अंग्रेजी के टी अक्षर जैसी है। इसमें तीन प्रतिरोध R one, R two, R three एक टी के आकार में जुड़े हुए हैं। दूसरा जाल है स्टार जाल। आपने आकाश में तारों को देखा है और हम इसकी जो स्टार बनाते हैं वैसी ही संरचना हमें यहाँ देखने को मिल रही है कि तीन प्रतिरोध R one, R two, R three एक स्टार की संरचना के रूप में जुड़े हुए हैं और ऐसी संरचना वाला जाल स्टार जाल कहलाता है। तीसरी संरचना दिख रही है आपको पाई जाल के रूप में, जिसमें पाई जिस प्रकार से हम बनाते हैं उसी प्रकार से ये इसकी संरचना है। इसी प्रकार डेल्टा जाल की संरचना जब हम डेल्टा निरूपित करते हैं वैसी ही इसकी संरचना में तीन प्रतिरोध लगे हुए हैं। और एक और जाल है हमारा लैडर जाल, सोपानी, यानी जब हम जैसे सीढ़ियाँ चढ़ते हैं उसी सीढ़ियों के रूप में ही ये जाल आगे बढ़ता है। और जैसे कि यहाँ एक जाल हमने दिखाया है, इस जाल को हम रूपांतरित कर सकते हैं टी जाल के रूप में भी और पाई जाल के रूप में भी। तो पहला रूपांतरण दर्शाया गया है टी के रूप में, जिसमें हमने सीरीज में लगे हुए प्रतिरोध को दो प्रतिरोधों में जोड़ दिया है, R one, R by two और आर बाई टू। आप अच्छे से जानते हैं कि जब हम प्रतिरोधों को श्रेणी क्रम में जोड़ते हैं तो R by two plus R by two का संयोजन मुझे आर ही देगा, इसलिए पहले और दूसरे नेटवर्क में कोई अंतर नहीं है। तो एक सोपानी जाल को हम कन्वर्ट करके हमने इसको टी नेटवर्क के रूप में दर्शाया है। इसी नेटवर्क को मैं पाई जाल के रूप में भी दर्शा सकती हूँ। यहाँ मैंने पहले वाले नेटवर्क में मैंने श्रेणी वाले प्रतिरोध को जोड़ तोड़ा था और R by two, R by two में दो में जो तोड़ा है, लेकिन अब मैं यहाँ दूसरे नेटवर्क में समांतर क्रम में लगे हुए प्रतिरोध को टू are और टू are दो प्रतिरोधों में तोड़ रही हूँ। तो आपको अच्छे से ध्यान है कि जब हम समांतर क्रम संयोजन करते हैं तो दो प्रतिरोधों का जो संयोजन है, अगर दो प्रतिरोध आर वन are to समांतर क्रम में लगे हों तो उनका परिणामी प्रतिरोध R one R two upon R one plus R two होता है। तो उस आधार से अगर मैं इन दो टू are और टू are जो पैरेलल में मैंने जोड़े हुए दर्शा रखे हैं, उन दोनों का मैं अगर मैं मान निकालूंगी परिणामी मान, तो वो मुझे आर ही मिलेगा। तो इस प्रकार से एक दिए गए लैडर नेटवर्क को मैं टी नेटवर्क में भी दर्शा सकती हूँ और पाई नेटवर्क में भी दर्शा सकती हूँ। तो इस प्रकार से हम किसी भी नेटवर्क को टी को भी मैं पाई के रूप में कन्वर्ट कर सकती हूँ, पाई को भी टी के रूप में नेटवर्क कन्वर्ट कर सकती हूँ, यानी परस्पर जालकों का रूपांतरण भी किया जा सकता है। लेकिन उसकी प्रारंभिक शर्त यही होती है कि किसी भी जाल के नेटवर्क पे इनपुट पे जो भी आपके पास धारा और वोल्टता है जिसमें आप उसको परिवर्तित कर रहे हैं, उस जाल के इनपुट पर भी वही धारा और वोल्टता होनी चाहिए। जो आपके पहले परिपथ के आउटपुट पे धारा और वोल्टता है, वही मान जो जिस रूप में आप उसको परिवर्तित कर रहे हैं, वही मान उसके आउटपुट के भी पर भी धारा और वोल्टता का समान रहना चाहिए, तभी ये पारस्परिक परिवर्तन किए जा सकते हैं। और हम तब ये कहते हैं कि एक जाल दूसरे का तुल्य जालक है। अब हम जो अध्ययन करने जा रहे हैं, क्योंकि हमें सर्किट एनालिसिस करना है, तो हम देखेंगे कि हम किस प्रकार से कि आपस में हम जोड़ेंगे कि किस प्रकार से हम बाकी डेफिनेशंस को देते हैं। तो उसमें डेफिनेशंस में हम सबसे पहले जो डेफिनेशन देते हैं वो देते हैं शाखा की।
शाखा किसी भी परिपथ का वो भाग है जिसमें, जिसके सभी घटकों में समान रूप से एक ही धारा बहती है, वो उसका शाखा कहलाती है, उस जालक की शाखा कहलाती है। और दूसरी परिभाषा हम देते हैं संधि या नोड की। तो जालक का वो बिंदु जहाँ पर दो या दो से अधिक धारा के आके, धाराएँ आके मिलती हैं, वो बिंदु नोड बिंदु कहलाता है। और तीसरी परिभाषा हम देते हैं लूप की, यानी कि आपके पास जब बहुत सारी शाखाओं का एक समूह जिसमें एक ही धारा बह रही हो तो वो कहलाता है आपके पास पाश या लूप। यानी लूप में हम कह सकते हैं कि बहुत सारी शाखाओं से मिलकर एक लूप का निर्माण होता है। तो जब भी हम अध्ययन करने जाते हैं तो या तो लूप एनालिसिस करते हैं या मैश एनालिसिस या लूप एनालिसिस करते हैं। और किरचॉफ के नियम भी इन्हीं के आधार पर बनाए जाते हैं, धारा का नियम और वोल्टता का नियम। तो अगले हम अपने लेक्चर में देखेंगे कि हम किस तरह से धारा और वोल्टता के लिए हम किरचॉफ के नियम लगाते हैं। धन्यवाद।